जारगंट के दुमके जिले में एक बहुत ही शर्मनाग घटना देखने को मिली है यहां फर्स मार्च को एक स्पैनिश महिला के साथ साथ लोगों ने मिलकर गैंग रेप की घटना को अंजाम दिया यह कपल वर्ल्ट रूल के लिए बाइक पर निकले थे और अब तक 63 कंट्रीज घूम चुके हैं महिला और उनके हजबन को बुरी तरह पीटा गया और साथ लोगों ने मिलकर महिला का गैंग रेप किया महिला का कहना है कि उनके सामान भी चोरी किया गया हलाकि चोरी उनका में मोटिव नहीं था करीब राद 11 बजे पैट्रोलिंग के लिए आई पुलीस ने इस कपल को देखा और उनसे बात करी क्यूंकि वे स्पैनिश में बोल रहे थे तो पुलीस ने उसे गूगल ट्रांसलेट करके समझा और उन्हें पास के हॉस्पिटल में एड्मिट करवाया जहां महिला के साथ गैंग रेप होने की पुष्टी हुई इस केस में अब तक तीन लोगों को गिरिफतार कर लिया गया है मगर चार लोग अभी भी फरार है महिला को कमपंशेशन के तौर पर 10 लाग रुपे भी दिये गए हैं और आ रूपियों पर सक्त कारवाई करने की मांग भी की जा रही है इस केस में आगे क्या होगा ये तो नहीं पता मगर कुछ आंकड़े हैं जो दिल दहला देने वाले हैं आईए उनके बारे में जानते हैं NCRB की रीसेंट 2022 की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग इंडिया में हर दिन 90 रिप्स रिपोर्ट हुए यानि हर 18 मिनट में एक मुमेन का रिप सबसे जादा केसी रिकॉर्ड किये गए राजस्थान में फिर उत्तर प्रदेश में और फिर मध्य प्रदेश में ये वो केसी हैं जो रिपोर्टिड हैं इसके अलावा काफी केसी ऐसे भी हैं जिन्हें रिपोर्ट किया ही नहीं जाता हम ऐसा बिल्कुल नहीं कह रहे हैं कि इन स्टेट्स की गौर्वर्मेंट रेप जैसे क्राइम के लिए कोई स्टेप नहीं ले रही है नंबर ओफ रिपोर्टेड केसी ये कभी डिसाइड नहीं कर दी कि वहां की गौर्वर्मेंट या पुलिस कितनी एफेक्टिव हो सकता है कि वहां के लोगों में अवेरनेस जादा है इस वज़र से लोग क्राइम को ज्यादा रिपोर्ट कर रहे हैं इंडिया में आज भी सेक्स एक टैबू बनकर रहा गया है को इसके बार में खुलकर बात नहीं करता आपके इस न्यूस पर क्या राय है मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं